Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत woolen blause लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि इस woolen blause को आप लोगों को पूरा बताया जाए कि ये कैसे बनाया जाता है। तो आज मैं आप लोग को इसी पार्ट में बताऊंगी कि ये ब्लाउज बना कैसे है और इसके नीचे का जो बॉर्डर के डिज़ाइन है फ्रेंड्स, उसका लिंक मैं मेंशन कर दूंगी क्योंकि उसकी वीडियो ऑलरेडी पड़ चुकी है। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे इसकी लिंक दी हुई रहेगी, उस पर आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो वो वीडियो ओपन हो जाएगा। तो आप लोग वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। और बाकी का प्रोसेस जो स्टेप बाय स्टेप मैं इसी वीडियो में बताऊंगी, तो आप लोग बहुत अच्छे से केयर करके बनाइएगा फ्रेंड्स, तब बहुत ही अच्छा बनेगा। ये देखिए, मैंने इसे सी ग्रीन और पिंक कलर में बनाया हुआ है। काफ़ी खूबसूरत इसका कलर कॉम्बिनेशन भी है, बहुत प्यारा भी लगता है फ्रेंड्स। आप इसे ब्लैक वाइट या रेड वाइट किसी भी कलर में दो कलर लेके बना सकते हैं, लेकिन एक लाइट कलर रखें और एक डार्क कलर रखें तो ये बहुत ही प्यारा बनेगा। और मैंने लास्ट तक में बताया है फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप कि कितने नंबर के लिए कितना फंदा रखना है, तो ये सब आप लोगों को वीडियो में पूरा पता चलेगा। तो देखिए कितनी खूबसूरत है, सेम एक जैसा दोनों साइड है, आप दोनों साइड से इसे पहन सकते हैं, इसमें आगे पीछे का कोई इशू नहीं फ्रेंड्स। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं।
Friend welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए इस ब्लाउज़ का पार्ट फर्स्ट लेकर आई हूँ। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत ब्लाउज़ है फ्रेंड्स, आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया इसको और आप लोगों ने कहा भी है कि इसको मैं पूरी स्टेप बाय स्टेप बताऊं। तो चलिए आज इसका फ़र्स्ट पार्ट बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए देखिए मैं डिज़ाइनर बना रही हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने सिंपल बनाए हुए हैं, बट ये वाला नीचे वाला पार्ट एकदम डिज़ाइनर होने वाला है। बनने के बाद फ्रेंड्स एकदम बहुत ही खूबसूरत लुक आएगा। तो आप लोग तीनों पार्ट देखिए, इसको मैं तीन पार्ट में डिवाइड करूँगी। फ़र्स्ट पार्ट चलिए हम बनाते हैं। इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई रख सकते हैं, क्योंकि ब्लाउज़ हमेशा सबको फुल पेट का ही पसंद आता है फ्रेंड्स, शॉर्ट ब्लाउज़ अच्छे नहीं लगते हैं। तो ये देखिए <clears throat> मैंने इसकी लंबाई काफ़ी रखी हुई है, या तो आप ऐसे भी नाप सकते हैं। देखिए मैंने इसको आठ अंगुल बनाया है, या तो आप इंची टेप से बना लें, छः सात इंच की इसकी लंबाई रखें। लंबाई रखने के बाद इसको आपने कोई सी भी डिज़ाइन डालनी है, या आपने ये दोनों डिज़ाइन मैंने मेंशन कर दिया है, आप दोनों डिज़ाइन डाल सकते हैं। इस पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक मेंशन कर दूंगी, तो आप ये दोनों डिज़ाइन डाल दें। तो देखिए मैंने इतनी डिज़ाइंस डाल दी है। अब इसको क्या करना है फ्रेंड्स, दोनों साइड से हमने एक एक फंदे डिस्क्रीज करने यानी घटाने हैं, एक एक फंदे हमने घटाना है। तो चलिए इसको हम यहाँ पे दो का एक करते हैं। <clears throat> ये देखिए डिज़ाइन हमारी सेम वैसे ही बनेगी, एक हम स्लिप कर रहे हैं, एक निट कर रहे हैं, लेकिन दोनों साइड से हमने एक एक फंदे घटाने हैं। ऐसे ही आपने दो पार्ट बनाना है। बहुत इजी डिज़ाइन है ये और बहुत खूबसूरत ये बनकर आएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये तो मैंने सिंपल में बनाया है ब्लैक वाली पट्टी, बस इसको मैंने डिज़ाइन कर दिया है क्योंकि कुछ डिज़ाइन अलग तरीके से होनी चाहिए फ्रेंड्स, तो काफ़ी लोगों को इंटरेस्ट भी लगता है और अच्छा भी लगे, क्योंकि आपने तो इसको देख लिया, आप समझ ही गए हैं कि इसका लुक कैसे आएगा, लेकिन मैंने सोचा कि इसको थोड़ा अलग सा बनाऊँ मैं। अगर आप सिंपल बनाना चाहते हैं तो आपने सिंपल यही वाली डिज़ाइन बनानी है। मैंने ये ब्लैक वाले में यही डिज़ाइन डाली है। देखिए, इसे साबुनदाने वाला बॉर्डर भी कहते हैं। तो ऐसे ही हमने पूरी सिलाई चलिए निट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम बैक साइड आ गए हैं। बैक साइड से भी हमने दो फंदे का एक करना है। आपने हमेशा यही साइड साइड से हमने दो फंदे का एक करना है। बाकी की सारी फलाई सिलाई हमारी उल्टी उल्टी जाएगी और आगे की साइड से हमारी डिज़ाइन बनेगी। दो का एक, दो का एक हमने ऐसे ही करते हुए इसे रेक्टेंगल शेप देना है। जैसे हमारी देखिए ये यहाँ से ऐसे होते हुए जाई जानी है। फिर यहाँ पे हमने जब चार फंदा आ जाएगा तब हमने बंद कर लेना है। लेकिन एक चीज़ और फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे सत्तर से पचहत्तर फंदे डाले हैं बॉर्डर के लिए। ऊपर मैंने यहाँ पे पाँच छः फंदे बढ़ा लिए, यानी टोटल हमारे यहाँ पे अस्सी फंदे हो गए होंगे, क्योंकि मैंने नीचे से थोड़ा कम फंदे रखे हैं, सत्तर सेवेंटी फाइव, और यहाँ पे पाँच बढ़ा लिया है ऊपर जब मैंने पिंक वाले बनाए हैं। तो अगर हम दो का एक, दो का एक दोनों साइड से करते आएँगे तो काफ़ी लंबा ये चला जाएगा। तो इसलिए कहीं कहीं आपने तीन का एक कर देना है, कहीं कहीं, ताकि हमारा शेप सही से आए और डिज़ाइन भी अच्छे से बन जाए। क्योंकि फ्रेंड्स अस्सी फंदे हैं तो अगर हम दो का दो का एक करेंगे तो ये काफ़ी ऐसे होके आएगा, बहुत लंबी स्ट्रिप बन जाएगी इसकी, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो उल्टे की साइड से हमने सारे फंदे को ऐसे ऐसे बुन लेना है। फ्रेंड्स इसको मैंने यहाँ से दो दो फंदे डिस्क्रीज करते हुए घटाते घटाते हमारे यहाँ टोटल ऊपर चार से पाँच फंदे बचे हैं। तो ये देखिए मैंने आप लोग को बताया था फ्रेंड्स, हर सिलाई में आगे की सिलाई में दो फंदों का एक करना है। लेकिन फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ऊपर जाके काफ़ी मेरे लंबी स्ट्रिप हो जाती है, इसलिए मैंने दोनों साइड से दो का एक दो का एक करके घटा दिया। ऊपर मेरे चार से पाँच फंदे बचे हुए हैं। तो देखिए ये वाला पार्ट तो हमारा बन गया है। आपने दो पार्ट ऐसे ही कंप्लीट करना है। देखिए ऐसे ही आपने दो पार्ट कंप्लीट करना है। एक देखिए दोनों साइड से एक ही पार्ट ऐसे बनेगा। तो आपने दो पार्ट ये पहनने से ऐसे इतना देखिए फ्रेंड स्ट्रेस हो गया है। तो आपने दो पार्ट ऐसे कंप्लीट करना है। ऊपर का पार्ट मैं जल्द ही अपलोड करूँगी। ऊपर का जो पार्ट रहेगा हमारा वैसे ही दो दोनों पार्ट बनेंगे। इसमें सेम बहुत सिंपल है फ्रेंड्स, क्योंकि एक पार्ट से दो पार्ट बन रहे हैं एक जैसे। तो आप लोग ऐसे ही स्ट्रिप तैयार कर लें। आप जितना भी फंदे डालते हैं अपने बॉर्डर पे उतना ही डालें। और आप अपने हिसाब से लंबाई, जैसे मैंने इसको आठ अंगुल बुन कर देखिए, टोटल मेरे हमारे यहाँ पे आठ अंगुल बुन के फिर दो का एक, दो का एक में करते हुए आई हूँ। ऊपर से मैंने साबुनदाने वाला बॉर्डर डाला हुआ है, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। तो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. Friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं इस ब्लाउज का सेकंड पार्ट लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, फ़र्स्ट पार्ट मैंने आप लोग को बताया था कि आप लोग ऐसे ही दो पार्ट बनाकर कंप्लीट कर ले, उसका भी लिंक मैं मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ऐसे ही दो पार्ट आपने बना लेने हैं। ये सबका मेज़रमेंट मैंने आप लोग को बताया है। और मैंने यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये बत्तीस नंबर के लिए मैं बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने सत्तर फंदे डाले हैं, ऊपर जाके मैंने दस फंदे बढ़ा लिए हैं। अगर आप चौंतीस नंबर के लिए बना रहे हैं तो अस्सी फंदे यहाँ डालें, पाँच फंदे ऊपर बढ़ा लें। तो चलिए वो सब आप और मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि आपको कितने नंबर का बनाना है, कितने साइज़ के। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये सेकंड पार्ट आप लोग को बताया है। सेकंड पार्ट हमारा यहाँ से बनना शुरू होता है, ये वाले पार्ट से और यहाँ तक होता है। ये मतलब दोनों पार्ट एक साथ चलता है, इस साइड का इस साइड का एक साथ दोनों पार्ट चलेगा। फिर हमने इस साइड का इस साइड एक साइड, मतलब अगर आप लोग एक पार्ट बनाना सीख लेंगे तो दोनों सीख लेंगे। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमने आप लोग को ये बॉर्डर बनाना बताया है। आप लोग देख सकते हैं woolen blause का खूबसूरत बॉर्डर कितना खूबसूरत ये लग रहा है फ्रेंड्स। इस बॉर्डर को आप ज़रूरी नहीं है कि आपने और woolen blause पे ही डालना है, बेबी फ्रॉक देखिए या कार्डिगन पे भी आप डाल सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए जैसे लग रहा है मैंने क्रोशिया से किया हुआ है, तो इसको भी मैंने बताया, इसका भी लिंक मेंशन कर दूँगी। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे फंदे कितने लिए हैं, आप लोग केयरफुली देखिए। यहाँ पे टोटल हमारे साठ फंदे हैं, ये हमारे साठ फंदे हैं। साठ फंदे लेने के बाद हमने यहाँ पे ये छः सलाइयों की नीटिंग की है डिज़ाइन। ये डिज़ाइन अभी मैं आप लोग को बनाना बताऊंगी। छः सलाई की नीटिंग करके हमने ये पिंक वाले से बनाई है डिज़ाइन। उसके बाद हमने क्या किया है फ्रेंड्स, देखिए उसके बाद हमने ग्रीन कलर से चार सलाइयों की नीटिंग की है दोनों साइड से सीधे सीधे। या तो आपने दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाना है या तो आपने दोनों साइड से सीधा सीधा बनाना है। बस हमारा यहाँ पे गाटर स्टिच आना चाहिए। उसके बाद हमने क्या किया है, देखिए पिंक कलर से हमने ये फिर से डिज़ाइन यहाँ पे, हाँ सॉरी, जब आप ग्रीन वाला बुनेंगे तो आपने ऊपर पंद्रह फंदे बढ़ा लेने हैं, यानी हमारे टोटल यहाँ पे सेवेंटी फाइव फंदे हैं। हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था साठ फंदों से। साठ फंदे बनाने के बाद छः सलाइयों की हमने यहाँ पे नीटिंग की है पिंक वाले से डिज़ाइन बना के। उसके बाद हमने यहाँ पे
छः सॉरी, चार लाइन की ये ग्रीन वाली बुनी है। तो इन्हीं दो सिलाई में आपने पंद्रह फंदे बढ़ा लेने, या तो आपने एक पहले इस रो में बढ़ा लेना है या तो दोनों मिला के। तो आपने पहले ही रो में पीछे की साइड से पंद्रह फंदे बढ़ा लेने हैं। उसके बाद देखिए हमारे टोटल यहाँ पे सेवेंटी फाइव फंदे हो गए हैं। सेवेंटी फाइव फंदे होने के बाद आपने तीस फंदे एक साइड रखने हैं, तीस फंदे एक साइड, यानी तीस तीस साठ हो गया। टोटल हमारे यहाँ पे साठ फंदे हो गए। अगर हम तीस फंदे इस साइड रखेंगे, तीस फंदे इस साइड, उसके बाद हमारा बचेगा कितना, पंद्रह। तो हमने इस साइड तो पंद्रह फंदे सॉरी तीस फंदे ले लिया है। अब हमने पिन लेना है एक, आपने बड़ी वाली पिन लेनी है, देखिए आपने बड़ी वाली पिन लेनी है। अब हमने इस पे देखिए आपने पंद्रह फंदे रखने हैं। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि हमारे यहाँ पे टोटल सेवेंटी फाइव फंदे हैं तो हम पंद्रह फंदे यहाँ पे रखेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, देखिए हमारे यहाँ पे दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, बारह, चौदह, पंद्रह। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे पंद्रह फंदे पिनअप कर लिया है। अब देखिए मैं आप लोग को बता रही हूँ कौन सा हम पार्ट कितना हम बना चुके हैं। तो देखिए हमने यहाँ तक बना लिया है। ये आपको छोटा ऐसे दिखने में लग रहा है, बट हम यहाँ से मापेंगे तो ये हमारा देखिए बॉर्डर की वजह से टोटल यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट हो गया है। ये देखिए, तो अब हमने ये वाला पार्ट आप लोग को दिख रहा है। यहाँ से देखिए, यहाँ पे जैसे यहाँ पे पंद्रह फंदे हमने पिनअप किया है, ये चीज़ हमारा ये कंधे का आ रहा है, तो इसको हम यहाँ से पंद्रह फंदे पिनअप कर लिए हैं। उसके बाद पंद्रह फंदे पिनअप करने के बाद हमारा यहाँ पे एक पार्ट का सिर्फ चलेगा, उसके बाद सेकंड पार्ट का। तो चलिए उसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे पंद्रह फंदे रख लिए हैं। उसके बाद हम यहीं से सिलाई को मोड़ लेंगे। अब आपने क्या करना है, एक ही साइड से हमारी पहले ये पट्टी बुनी जाएगी। तो पीछे की साइड से हम उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम पीछे की साइड से बुनकर आ गए हैं। अब देखिए आगे की साइड से आपने डिज़ाइन बनानी है। एक चीज़ और फ्रेंड्स, ये आपको लगेगा कि एक साइड से आपके एक एक फंदे कम होते जाएंगे, एक साइड से आपके फंदे बढ़ते जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से इसको देखिए, मेंटेन कर लीजिएगा, क्योंकि इससे आप लोग डिस्टर्ब ना हो कि क्यों एक साइड से ये फंदा बढ़ता जा रहा है और एक साइड से घटता जा रहा है। ये डिज़ाइन ही ऐसी है कि एक साइड से हमारा ये फंदा बढ़ता जाएगा, एक साइड से एक एक फंदे घटते जाएँगे, तो उसमें कोई इशू नहीं है, आपने कोई घटाना नहीं, कहीं भी छेड़ना नहीं छेड़ना नहीं है। तो चलिए एक फंदे हम ऐसे बुनते हैं। ये डिज़ाइन हम बनाना शुरू कर रहे हैं। चार चार फंदों पे हमने बनाना है ये डिज़ाइन। तो यहाँ पे हमारे एक दो फंदे एक्स्ट्रा हो गए, उसका इशू नहीं है, हम आपको बता रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे दो तीन सिलाई बुन दी है। अब देखिए ऊन को आगे करके आपने क्या करना है, ये हमारी डिज़ाइन बन रही है। तो ऊन को आगे करके आपने ऐसे आपने जाली नहीं बनाना है, आप ऐसे लेके देखिए, ऐसे लेके देखिए, फिर जाली आपने ऐसे बनाना है, ऐसे। फिर देखिए हम यहाँ पे चार फंदे बुनेंगे। एक स्टार्टिंग से आपने चार फंदे लेने हैं, दो, तीन, चार, चार फंदे हो गए। अब हमने ऊन को आगे करना है और यहाँ पे देखिए आप लोग ध्यान से देखें, ऐसे करके पीछे से हमारी ये जाली पड़ेगी। फिर देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे, फिर उनको अपनी साइड किया हमने और यहाँ पे ऐसे जाली। फिर एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बुने। फिर उनको अपनी साइड किया और हमने देखिए ये पीछे से ऐसे करके फिर जाली बनाएंगे। अब देखिए हमारे यहाँ पे फंदे कम हो रहे हैं, फिर इनको हम ऐसे ही बुन देंगे। पीछे की साइड से सारे उल्टे फंदे बुनते हैं हम। देखिए हम आगे की साइड आ गए हैं। अब देखिए फंदे हमारे यहाँ पे पहले हमने चार फंदे लिए थे, तो एक, एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे हमारे तीन फंदे बढ़े हैं क्योंकि हमने यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन डिजाइन बना ली है, तो इसलिए तीन फंदे बढ़े हैं। तो फ्रेंड्स अगर हमारे यहाँ पे आठ फंदे हो जाएंगे, यानी चार फंदे, एक फंदे और बढ़ेंगे तो एक डिज़ाइन हमारी यहाँ से और चलेगी। तो अभी तो हमारी एक, एक कम है, तो इसको हम ऐसे ही बनाएंगे। तो फ्रेंड्स आपने ऐसे ही अट्ठाईस जाली बनानी है। एक बार मैं आप लोग को और बता दूं, क्योंकि नहीं तो फ्रेंड्स ऐसे वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो ऊन को आगे करके आपने यहाँ से पीछे को ले जाके ऐसे ही जाली बनाना है। तो चलिए ऐसे ही हम पूरी डिज़ाइन बना लेते हैं। एक बार और आप लोग को दिखा दूँ, चार फंदे बुनेंगे, दो, तीन, चार, इसको आगे किया, फिर देखिए ऐसे एक, दो, तीन, चार। देखिए आगे की साइड आ गए। अब हमारी यहाँ पे एक डिज़ाइन और बनेगी। एक, दो, तीन, चार। ऐसे ही हमारे जब यहाँ पे फंदे बढ़ते जाएँगे तो फ्रेंड्स एक एक डिज़ाइन हमारी बढ़ती जाएगी। अगर हम काउंट कर लेंगे कि कितना फंदा हुआ तो हम डिज़ाइन को बनाते जाएँगे। अब देखिए ऐसे ही हमारी अब ये इतनी ही डिज़ाइन जाएगी फ्रेंड्स। आप लोग को मैं बता दूँ, आपने ये ऐसे ही जो सबसे लंबी जाली जाएगी उसको आपने काउंट कर लेना कि कितनी जाली बनी। तो 28 जाली आप बना ले, फिर इस साइड भी 28 जाली बना ले। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching.